हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए मैं दिखा रही हूँ बहुत सुंदर सुंदर सा फ्लावर Hibiscus के। ये है देसी वाइट कलर का देसी फ्लावर है Hibiscus का। और कितने सारे फ्लावर खिले हैं आप देख सकते हैं, दूर से देखिए कितने प्यारे प्यारे सारे फ्लावर खिले हैं। और हमारे यहाँ लगातार बारिश होने की वजह से मैं कोई प्लांट को फर्टिलाइज़र वगैरह नहीं दे पा रही हूँ फ्रेंड। इधर देखिए पर्पल वाले पर्पल वाले में कितनी सारी कलियाँ बन रही है। लेकिन अभी क्या हो गया ना, बहुत सारे बारिश मतलब बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से प्लांट थोड़े देखिए कितने नीचे से देखिए कितनी लंबी हो गई है। तो अभी क्या कर सकते हैं ना, लंबे लंबे ब्रांच को आप शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि देखिए ये है September का month. September का month बहुत ही अच्छा होता है, गर्मी जाने वाली है और विंटर आने वाली है, तो ये समय बहुत ही अच्छा है। अभी बहुत सारे प्लांट को आप प्रून कर सकते हैं, लाइट लाइट डार्क प्रून कर सकते हैं। जैसे Hibiscus के प्लांट हैं, जितने बड़े बड़े इसमें लेगी लेगी हो गए हैं, थोड़े से बहुत ज़्यादा घने हो गए हैं, तो आप उसको अभी कटिंग कर सकते हैं, कटिंग लगा सकते हैं। ये month बहुत ही अच्छा month है। फ़िलहाल अभी तो बहुत ज़्यादा गर्मी भी है और कहीं कहीं मतलब दिख रहा है फ्रेंड कि कई सारे शहरों में तो गर्मी इतनी ज़्यादा है और कई सारे हमारे शहरों में तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और कई सारे शहर में भी बारिश हो रही है। तो अभी उसी के अनुसार काम करें, लेकिन September month फिर दोबारा तो आने वाला है नहीं, ये चेंजिंग वाला month है और मौसम चेंज होता है, इसकी वजह से आपके प्लांट में जितने सारे प्रॉब्लम आ रहे हैं वो आपको कटिंग करके ठीक कर सकते हैं, कटिंग लगा सकते हैं। बहुत सारे लगे लगे प्लांट हैं उसको छोटा कर सकते हैं। और आज मैं इन सारे प्लांट को देखिए, ये सारे प्लांट को मैं थोड़ा थोड़ा प्रून करते रहती हूँ। जब फ्लावर हो जाते हैं ना ख़त्म, तो मैं हल्का हल्का यहाँ से इस तरीके से ट्रिम करते रहती हूँ। तो फ्रेंड देखिए कितने प्यारे प्यारे से फ्लावर ब्लूम हो रहे हैं, सब में कलियाँ बन रही है बहुत ही अच्छे से। देखिए जितने भी पत्ते इस तरीके से जितने ग्रीन हो रहे थे ना, अब ये डार्क ग्रीन हो रहे हैं। पत्तों का कलर आपको चेंजिंग दिख रहा होगा। और आज मैं इनमें डालने वाली हूँ सीवीड एक्सट्रैक्ट सागरिका का, क्योंकि फ्रेंड पानी मतलब कि आ, मैंने डाला ही नहीं है, तो मैंने सोचा पानी के साथ साथ सीवीड एक्सट्रैक्ट को डाला जाए ताकि मैक्रो न्यूट्रिएंट्स है, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हमारे प्लांट को जाएगा तो ये और अच्छे से न्यूट्रिशन लेगा। क्योंकि देखिए Hibiscus के प्लांट को ये हार्ड हार्डी फीडर प्लांट है, इसको खाना हमेशा चाहिए होता है। जैसे कि रोज़ प्लांट की हम लोग केयर करते हैं ना, उसी तरीके से इनको ध्यान रखना होता है। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। एक कल खिलने को है, एक पीछे देखिए यहाँ खिल रहा है। बहुत सारी कलियाँ बनी हुई है और इसमें भी देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से कली खिल रही है। लेकिन हाँ, कीड़ों का भी अटैक बहुत ज़्यादा हो गया है। तो अभी मैं क्या करूँगी ना, मिट्टी में पहले पानी डालूँगी सागरिका के साथ, उसके बाद मैं अभी इन पे स्प्रे भी करूँगी कीटनाशक का। बहुत सारे कीड़े, ब्लैक ब्लैक कीड़े आ रहे हैं, मिलीबग हो गई है बारिश की वजह से। तो इन सब का अभी बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है, आप इसको अभी क्लियर कर सकते हैं, प्लांट को अच्छे से केयर कर सकते हैं। जितने सारे प्लांट हैं अभी आप कटिंग लगा सकते हैं फ्रेंड। इधर देख सकते हैं, ये देखिए धतूरा का प्लांट है, बहुत ही प्यारा और कितने बड़े, ये देखिए पंद्रह रुपये में मैंने ख़रीदा था और ये छोटे से बकेट में लगा हुआ है और फोम का बकेट में। और देखिए ये कितने बड़े हो रहे हैं। तो अभी बहुत सारे प्लांट को आप प्रून कर सकते हैं, बहुत सारे प्लांट में इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं, मिट्टी की गुड़ाई कर सकते हैं, फर्टिलाइज़र वगैरह डाल सकते हैं। अभी बहुत ही अच्छा समय है, ये समय जाने ना दे।
और जल्दी जल्दी September ke month में ये काम कर लें जो बकाया है, क्योंकि अक्टूबर का month, September month जाने में समय नहीं लगेगा फ्रेंड, अक्टूबर month तुरंत आ जाएगा। फिर विंटर की तैयारी भी बहुत सारी करनी होती है, बहुत सारे कटिंग्स लगाने होते हैं, बहुत सारे फ्लावर के बीज डालने होते हैं। बहुत अनगिनत रंग बिरंगे फ्लावर हमारे गार्डन में खिलने को, आने को तैयार हैं। तो उनकी तैयारी में समय व्यर्थ हो जाता है, समय समय चला जाता है, टाइम नहीं मिलता है। तो जो परमानेंट प्लांट है उनका अभी अभी से आप ये September ke month में आप केयर कर सकते हैं। तो चलिए मैं जल्दी से आपको दिखाती हूँ। देखिए ये एक बकेट मैंने पानी लिया है, पंद्रह लीटर का बाल्टी है। इतने सारे प्लांट में मैं इसको डालूँगी फ्रेंड। और ये देखिए ये सागरिका सीविड है। सीविड कई तरह के आते हैं, ग्रेनुअल है तो ग्रेनुअल आप दे सकते हैं, लिक्विड है तो लिक्विड दे सकते हैं। बहुत सारी कंपनी आती है, बायोबीटा का दे सकते हैं आप। अभी फ़िलहाल मेरे पास बायोबीटा का नहीं था फ्रेंड, इसलिए मैं सागरिका का दे रही हूँ। देखिए जो है अवेलेबल है। और साथ ही साथ मैं अडेनियम के प्लांट में भी इसी को अभी डालने वाली हूँ, क्योंकि देखिए ये एक ढक्कन गया और ये दूसरा ढक्कन भी मैं डाल रही हूँ अभी इसमें। और सारे प्लांट को मैं डालूँगी, क्योंकि देखिए Hibiscus के प्लांट को भी न्यूट्रिशन चाहिए होता है। देखिए इसमें मैंने दो ढक्कन के करीब डाला पंद्रह लीटर पानी में, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से। और इसी को मैं मिला लूँगी फ्रेंड, देखिए इस तरीके से। अभी मिट्टी की गुड़ाई करके आप कितने कई सारे प्लांट में जितने परमानेंट के प्लांट हैं, रोज़ के प्लांट हो गए, Hibiscus के प्लांट हो गए, ओलियंडर कन्हेर के प्लांट हो गए और मेंडाविला के प्लांट हो गए, बहुत सारे प्लांट हैं फ्रेंड। तो सब में आप इस तरीके से डाल सकते हैं। देखिए मैं एक एक मग्गा ये डालूँगी, क्योंकि पानी तो डाला नहीं था, बहुत सारे प्लांट मेरे थोड़े मुरझाए से लग रहे हैं, तो पानी के साथ मैं इसी को डाल रही हूँ। और उसके बाद मैं अभी कीटनाशक का स्प्रे करूँगी। अगर आपके पास कीटनाशक नहीं है तो फंगिसाइड का स्प्रे करें, नीम ऑयल का स्प्रे करें, ताकि प्लांट आपके सेव रहें। अभी आप रोज़ के प्लांट का कटिंग लगा सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही हेल्दी ग्रो करेगा, कटिंग भी बहुत जल्दी लग जाएगा। मैंने भी बहुत सारे रोज़ के कटिंग लगाए हैं, हाइब्रिड वेराइटी के हैं। और अच्छे से बस मैं थोड़ी सी बारिश की वजह से प्रॉब्लम हो रही थी, कैसे दिखाती और घर के अंदर वीडियो बनता नहीं है फ्रेंड, अंधेरा अंधेरा रहेगा तो क्लियर दिखेगा नहीं, फिर आप लोग को देखने में प्रॉब्लम आएगी। इसकी वजह से बहुत सारे वीडियो मेरे मिस हो गए और बहुत सारे वीडियो मैं आप तक नहीं पहुंचा पाई, जो कि मेरे गार्डन में थोड़े थोड़े काम होते रहते गए बारिश में। तो इस तरीके से सारे प्लांट में देखिए मैं डालूँगी। और चलिए दिखाती हूँ। इधर देखिए फ्रेंड मेरे अडेनियम के प्लांट हैं। आज मैं अडेनियम के अडेनियम के प्लांट में भी देखिए मिट्टी मेरी हल्की हल्की, आप इनकी जड़ें ना कटें, हल्की हल्की इस तरीके से आप गुड़ाई कर सकते हैं, ताकि बारिश में ही पड़े थे मेरे ये प्लांट। और देखिए मिट्टी कैसे भुरभुरी सूखी हुई है, अंदर तक सूखी हुई, इसकी रूट्स को बस डिस्टर्ब नहीं करना है फ्रेंड। और आप इस तरीके से इसको दे सकते हैं। पिछले बार मैंने इसमें सीविड दिया था, इतनी जोरों की घनघोर बारिश हो गई थी, इतनी बारिश हुई थी, सारे ये बह के निकल जाते हैं। और अभी बहुत ही अच्छा समय है, मैं आप लोगों को बताऊंगी, अभी बहुत ही अच्छा समय है।
प्लांट को न्यूट्रिशन देने का, फर्टिलाइज़र करने का बहुत ही हैवी वर्क से, अच्छे से वर्मी कंपोस्ट, नीम की खली, डीएपी और बोन मील सभी को मिला करके अपने प्लांट में डालें और ये बहुत अच्छा एप्सम सॉल्ट बहुत अच्छा वर्क करता है। उसमें फंगिसाइड भुला मिलाने के लिए ना भूलें ताकि वो हमारे जितने भी बारिश में हुए प्लांट में फंगिसाइड फंगस लग जाते हैं ना, वो सारे को दूर करते हैं। तो ये सब अभी करना ज़रूरी है। बहुत जल्दी जल्दी सारे गार्डन में बहुत सारे काम हो जाते हैं और इतनी चिलचिलाती धूप हो रही है, धूप में तो काम थोड़े होंगे नहीं फ्रेंड, अपने आप को बचा करके थोड़े से प्लांट को इस तरीके से न्यूट्रिशन आप दे सकते हैं और जल्दी जल्दी से इसमें स्प्रे कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से। अडेनियम में देखिए मैं स्प्रे भी करते रहती थी और अब जा कर के देखिए ये वाइट वाला में मेरा फ्लावर नहीं आ रहा था और अब जाके देखिए कितनी सारी कलियाँ बन रही है और ये शाम हो गई है, मैं शाम को ही इसको दे रही हूँ। अंधेरा हो गया, छः बज रहा है, छः बजे मैं वीडियो अभी बना रही हूँ फ्रेंड और आप लोगों को दिखा रही हूँ। थोड़ा सा वीडियो आपको अंधेरा टाइप का दिखेगा तो उसे इग्नोर करिएगा क्योंकि शाम हो गई है। और इधर देखिए बहुत सारे प्लांट अच्छे से चल रहे हैं। तो गार्डन वर्क में बहुत सारे प्लांट लेगी लेगी से जैसे कि मैंने बताया सब कटिंग कर सकते हैं, उसकी कटिंग को आप लगा सकते हैं। और उसके बाद फिर बहुत सारे वर्क हैं। कलांचो के प्लांट का भी केयर मैं अभी जल्दी लेके आने वाली हूँ। और कुछ कुछ बारिश में सामान मैं लेके नहीं आ पा रही थी, फर्टिलाइज़र वगैरह कम हो गया था, तो अभी जल्दी से मैं मार्केटिंग कर रही हूँ, शॉपिंग कर रही हूँ। शॉपिंग करने के बाद आप लोगों से जल्दी वीडियो शेयर करूँगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके से सारे प्लांट में मैं अभी डाल दूँगी फ्रेंड, आपको डालते हुए दिखाऊँगी तो ये बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी और बहुत ऐसे ही वीडियो बारिश की वजह से बहुत सारा वीडियो मिस हो रहा है मेरा, मैं वीडियो आप तक पहुंचा नहीं पा रही थी, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो चलिए अब मैं कोशिश करूँगी हमेशा रेगुलर रहने का, तो चलिए कोई बात नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Happy gardening friend.